इमज आप्टिमाजेशन देखें इमज आप्टिमाजेशन ही होती है कि आप गूगल को ना बताते हैं कि आपके वेब पेज पे जूंसी इमज लगी है न वो किस चीज की है ठीक है अभी आपको यहां पे यह नज़र आ रहा हुआ कि जी के एक एंड्रॉइड की इमज लगी हुए है लेकिन अगर मैं इसके बैक एंड्र में इसे किसी का नाम लेगता हुआ न तो जोses पर रहिंग फर अगर गूगल में मैं आपका नाम लिखूँ तो यह वाली में जाना शुरू हो जाएगी तो जो भी इमेज होती है ना उसके बैकेंड पर ना एक और का टैग होता है ठीक है मैं इसको राइट क्लिक है मैं इसका आपको बैकटार ने ने करना-चा काम आपने डिए ना इसमें कीवड़ डालना ओता है जोन से मनें कीवर्ड रीसर्च की होती है ना वो ही जो है ना हमने यहां पर पेस्ट करना है कीवर्ड जो आप में कीवर्ड है अब मैं फॉर इसको दरा करके देखता हूँ है अब देखे हैं प्याइब ट्रेनिंग सा लिंक आ रहा है नजहारा सबको के नहीं आ रहा है मैं माउस इसके उपर लेगे जा रहा हूँ प्यानल ट्रेनिंग्स डॉटको में जा रहा है आपको अभी आ रहा है या यह हमारी वेपसेट से आ रहा है क्योंकि मैंने जो यह भी कीवर्ड गूगल में डाला न क्लासिज यह मैंने इस इमिज के और में यूज किया हुआ है यह देखें यह यह लिए लिखा वागा है अधिवल्मेंट ग्लाशिज जैसे मैं सो गूगल में डाला है तो बाद देखें कि इमिज में यहां पे ड्रेनिंग्स आप इसकी सीधी वेबसेट पे जा सकते हैं ठी और पर पार खिर झाप में आपिक कुई डाले कोई आपका में डिक्षिए मिया के तू बढ़े लोग आ सकते हैं और अगर लोग बेशक नाम भी आएं का महाएं लेकिन आपको अच्छे प्रश्च लाग हो में चले जाते हैं कि उता ही है कि बेश्च को प्लिक नीमिल रहे हैं तो आप जितनी बी में जिसना है उसके और के टैग में आपने पना कीवड डाला है या गूगल को बता रहे हैं कि यह इमेज किस चीज की है अगर आप और का टैग खली छोड़ देंगे तो वो फिर आपकी इमेज को नहीं रीड करेगा और अपने इमेज के सर्च इजल्ड में भी नहीं दिखाएगा ठीक है तो यह भी आप अपने डिवैलपर से कहेंगे और अगर आप खूद आती है तो प्लस पॉइंट है भी मेरे और टैग में आपने लेकित कॉपिन करते ह हैं पूसलिवा है वहरूद और जातर होता है जिनके जो लोग प्रॉड़क्ट रहे हैं आप भी 만प्रॉडक्ट बेच रहा है यह अपकी फोट अप्यूद आ अब जीज़ आपक और कर सकते हैं कि इस बंदेने मेरी जो है आप इसकी रैंकिंग डाउन करें लेकिन उसके लिए आपको पूर्व देना पड़ाएं को कि आप याप कैसे आपको दिखाएंगे मैंने खरीद दिया मैंने क्या लिए ठीक है अच्छा इमेज आप्टिमाजिशन के पूसर में जा गई है सिंपल अपनी पॉल टैग में अपना कीवर्ड एड़ कर देना ठीक है आगे चलते हैं अच्छा ब्यूर्व क्रिएशन है गूगल पांड़ा करेंगे वो पूरा गैंटा लग जाना उस पर यूर्व क्रियेशन यूर्व क्रिएशन के होती है कि आपने अपनी वेब साइट के जो यूर्ल होते हैं उनको बड़े तरीके से बनाना होता है याँ तो आप खुद ल गलत बना जिता है तो आपको उसे गाइड करना पड़ता है कि मेरी वेब साइट पर ये वाला यूर्व खराब है इसे ठीक करें मैं एक वेबसेट आपके सामने खोल रहा हूँ आइग इसके किसी भी पेज में जा रहूं फॉर ग्वेंपल बैंगल अब देखें आपको उसका यूर्व नजर आ रहा उपर कोसिन मार्क अंडर स्कोर कैटेगरी इस एकल टू रैंगल ठीक है अब मैं यह पी एन वाई जो है उसको मैं खोल लेता हूँ अब मैं यह वेब डिवेल्मेंट वाला पेज खोल रहा हूँ अब आप अब एक चीज नोट करें इसका यूर्व देखें वैब डिवेल्मेंट ट्रेइनिंग यह यह में डिवर्ड है ठीक है हमने के हमने इसको ना यूरल में यूज़ कर लिया है अब आप एक चीज देखें कि यह वैब डिवेलमेंट का पेज़ इसका यूरल देखें और यह बैंगल का दूसरी वेबसर का पेज़ है इसका यूरल देखें दोनों में कुछ फरग में दरा महारा आपको इसमें कॉसिंचन मार्के अब क्या काम है प्रोडोक्ट अंडर्स्कोोर कैट इस्टीक डूटोडुक यह पोई काम नहीं है और प्रोडटक यहांपे कोई काम नहीं है अगर यह सिंपल होता निड्र.ट प्के इस स्लैश बेंगल तो समझा रही है अब आप के जब भी आपके यूर्ल्स क्लियेट होंगे ना आपने उस युर्ल में भी अपना कीवड यूज करना है ठीक है अब एक छोटा से रिव्यू लें कि कशे दाइटल में अटिकर डिस्क्रिप्शन ठीक है आपने अपने हेडिज में अपने काण्टेंट में और अपने यूरल में चहे जगों पे आपने में है यूज कर लिए यूज कर लिया है erased अब इन ही जोगों पे अगर आपना किट भी के साथ नहीं आपकी मैज छीकrzy니까 इन अगर साथ जगों पे आप अपना कीवड यूज नहीं करते हैं तो आपको उस कीवड पर रैंक नहीं मिलता जिस पे आप रैंक चाह रहे हैं और आप रैंक क्यों लेना चाह रहे हैं आप रैंक इसलिए लेना चाह रहे हैं कि आपने कीवड रीसर्च में देखा था कि उस क कीवर्ड को फॉर एग्जैम्पल दस हजार लोग सर्च करते हैं तब वह आपने कीविड सेलेक्ट किया है अब वह कीवर्ड रीसर्च मुझे जब मैं ने की मुझे गूगल एडवर्ड बता रही है आप कि इस कीवर्ड को 10,000 लोग online search करते हैं मैंने यह किया कि मैंने उस keyword को pick किया और उसको अपनी इन साथ जगों पर जो हमने discuss की है वहाँ पर implement कर दिया ठीक है जब हमने implement किया ना तो अब हमारी website के उपर गूगल का बॉट आएगा जिसको आप crawler कहते हैं spider कहते हैं बॉट कहते हैं ठीक है काफी जार इसके और भी नाम है बूगा करेगा कि वो आपका जब वैब पेज पे आएगा ना वह आपका टाइटल भी पड़ेगा देखें आपका जो crawler रहना वो आपके बैकेंड उसमें उसको फ्रेंट का कुछ नहीं पता उसको सिर्फ बैकरेंड का पता उसने यहां से शुरू हो जाना है यह डॉक टा आपने वेब पेज पर इंप्लीमेंट की हुई है और उसको उन उन जगों पर आपका वह वाला कीवर्ड मिलेगा वो के करेगा कि वो सारा यह जो अपना आपका बैकेंड पड़ेगा ना डेटा यह स्टोर कर लेगा अपने सर्वर पर सर्वर का किसको नहीं पता होता है कि आप उसको डेटाबेस भी बोलते हैं सर्वर भी बोलते हैं उसमें यह देखें जब आप कोई डेटा है वो एक जगा पर स्टोर होता है ठीक है गूगल के बॉट से करते हैं कि यह जो सारा डेटा ना यह फिर अपने सर्वर पर अपने डेटाबेस में स्टोर कर लेत जो ना सब्सक्रारा है जो एक उसरस्त है hell को इस दिरून रुटीटेचस कि तो आज श्याटी कीवर पर था जी गेम है ठीक है यह उसने मेरी वेबसाइट से फ़र एंपल यह मेरा मेंगेवर था उसको काफी दफ़ा यह नजर है उसने यह पढ़ा था मेरी वेबसाइट से अब क्या होगा कि उसने जब यह मेरी वेबसाइट से पढ़ा है ना तो मेरी वेबसाइट से पढ़के सारा उसने डेटा इंडेक्स हर लिए अपने सर्वर पे और जो गूगल सर्च है और उसका सर्वर यह आपस में जो हैं वो कनेक्ट है तो जैसे किसी ने सर्च में लिखा जी गेम डिवेलमेंट ट अि अगर आपने अच्छी की की होगी सारे पांट किया होंगे आगे जो आज सारा कुछ आपनींकिया वे दिखाएगा अगर आपमें इसकी गाइड्ट के मताविक काम नहीं किया वहाँ आपको नहीं दिखाएगा या काफी बीजिए दिखाये झाल झाल झाल